Presenting Civil Guruji app available in Google Play Store. Download now.
नमस्कार दोस्तों, मैं इंजीनियर रियाजुद्दीन आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel civil Guruji the civil engineer training institute में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे स्टील की क्वालिटी को हम लोग construction साइट पर किस तरीके से पता कर सकते हैं। नॉर्मली बहुत सारे ऐसे टेस्ट हैं जो स्टील की क्वालिटी पता करने के लिए हम लोग लैबोरेटरी में टेस्ट को परफॉर्म करते हैं और कुछ ऐसे भी टेस्ट हैं जो हम लोग construction साइट पर परफॉर्म करके स्टील की क्वालिटी को पता किया जा सकता है। स्टील एक इंपॉर्टेंट मटेरियल है construction के लिए, तो इसकी क्वालिटी चेक करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। तो आज के इस वीडियो में इसी मटेरियल के construction साइट पर किस तरीके से हम लोग टेस्ट को परफॉर्म करते हैं, तो आज के इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पॉइंट है हमारा construction साइट पे स्टील की क्वालिटी को पता करने के लिए, वो है हमारा मैन्युफैक्चरर टेस्ट सर्टिफिकेट। जहां से भी हमारा स्टील आता है फैक्ट्री से, वो हमें एक एमटीआर डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड करता है, मतलब मिल टेस्ट रिपोर्ट। उस रिपोर्ट में आपको केमिकल कंपोजिशन और जो भी मटेरियल पर टेस्ट किया गया है उसका रिजल्ट उसमें मेंशन किया हुआ होता है। उससे हम पता कर सकते हैं कि हमारा जो स्टील में किस किस तरीके का केमिकल कंपोजिशन मिलाया गया है और जो टेस्ट है उसके क्या-क्या रिजल्ट आए हैं, उससे भी हम लोग स्टील की क्वालिटी को पता कर सकते हैं। सेकंड पॉइंट है हमारा फिजिकल अपीयरेंस। जैसा आप देख रहे हैं कि स्टील जो है वो कॉरेडेड नहीं होना चाहिए, मतलब किसी भी तरीके का उस पर कॉरेजिन लगा हुआ नहीं होना चाहिए। स्टील का जो कलर होता है वो हमारा ग्रेइश कलर का होना चाहिए। थर्ड पॉइंट जो है हमारा, स्टील पे किसी भी तरीके का ग्रीस, पेंट और अदर मटेरियल लगा हुआ नहीं होना चाहिए। उससे प्रॉब्लम ये होता है कि जब कंक्रीट इस पे पोर करते हैं तो ये कंक्रीट के साथ इसकी बॉन्डिंग अच्छी नहीं हो पाती है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा लेंथ टेस्ट। लेंथ टेस्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट हमारा टेस्ट है। इसके लिए हम लोग क्या करते हैं कि रैंडमली कोई सा भी बैंडल में हम लोग स्टील निकाल के उसका लेंथ हम लोग मेज़र करते हैं। एक स्टैंडर्ड जो लेंथ है स्टील का वो 12 मीटर होता है और अच्छी क्वालिटी का जो स्टील है वो 12 मीटर से ज़्यादा या फिर कम नहीं होता है। नेक्स्ट वन है हमारा वेट टेस्ट। वेट टेस्ट के लिए हम लोग क्या करते हैं कि 4 या 5 सैंपल हम लोग हर एक बंडल से एक-एक मीटर का स्टील को कट कर देते हैं और कट करने के बाद उस 1 मीटर स्टील का हम लोग वेट करते हैं जो कि स्टैंडर्ड रेंज के अंदर आना चाहिए। जैसे एग्जांपल के तौर पे कि हमने 16 mm का स्टील को हम लोगों ने 1 मीटर का कट किया, जब उसका हम लोगों ने जब वेट किया तो उसका वेट जो स्टैंडर्ड है वो है 1.58 kg।
आना चाहिए। अगर इससे बहुत ज़्यादा कम या फिर बहुत ज़्यादा है तो भी वो हमारा स्टील जो है वो सही नहीं है। इसमें हल्का सा वेरिएशन हो सकता है। जब हम लोग 10 mm तक का सरिया हम लोग यूज़ करते हैं तो उसमें प्लस माइनस सेवन परसेंट वेट में इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट हो सकता है। 12 से 16 mm के सरिया में 5 परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और 16 के बाद जो है उसमें प्लस माइनस थ्री परसेंट वेरिएशन हो सकता है वेट में। लेकिन जब अच्छी क्वालिटी का जो स्टील होता है तो ये भी वेरिएशन नहीं आता है। जो मैंने वेरिएशन बताया ये अलाउेबल है, इसे आप अलाउ कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा टैग चेक। इसमें क्या करना होता है, जब भी स्ट्रक्चरल इंजीनियर हमें ड्राइंग प्रोवाइड करता है तो उसके ड्राइंग में ये सारी चीज़ें जो है मेंशन किया हुआ होता है। टाइप्स ऑफ बार, किस तरीके का बार आपको यूज़ करना है, कौन से ग्रेड का बार आपको यूज़ करना है, कितने एम mm का बार आपको कौन से कंपोनेंट के लिए यूज़ करना है, आईएसआई मार्क होना चाहिए, ब्रांड नेम भी उसमें मेंशन किया हुआ होता है। तो जब हमारा रेनफोर्समेंट हमारे साइट पे आता है तो उसमें एक टैग लगा हुआ होता है, तो टैग में ये सारी चीज़ मेंशन होता है और जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है। टैग में भी मेंशन होता है और आपका जो रॉड है स्टील रॉड उसमें भी मेंशन होता है। जब से स्टील रॉड की बात हुई तो आप यहाँ पर देख सकते हैं स्टील रॉड में आपको ब्रांड नेम भी है जिंडल, उसके बाद ग्रेड ऑफ स्टील जो है 500, उसके बाद आपका डायमीटर ऑफ बार भी है 12 mm और आईएसआई मार्क भी इसमें मेंशन किया हुआ है। तो ये आपको जो स्टील में भी आपको देखने को मिलेगा और टैग में भी ये सारी चीज़ मेंशन होता है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा बैंड टेस्ट। बैंड टेस्ट एक इंपॉर्टेंट टेस्ट है। इसको हम लोग जो है मैंड्रेल मशीन में हम लोग इस टेस्ट को परफॉर्म करते हैं। इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है कि 20 एम एम या 25 एम एम का हम लोग एक मीटर का सरिया हम लोग कट कर लेते हैं। उसके बाद मैंड्रिल मशीन में इस कट सैंपल को हम लोग 180 डिग्री पे बैंड करते हैं। जब इसको हम लोग 180 डिग्री पे बैंड करेंगे तो इसमें किसी भी तरीके का क्रैक्स और रैप्चर जो है वो डेवलप नहीं होना चाहिए। अगर ये इस तरीके का कोई भी रैप्चर और क्रैक्स डेवलप नहीं हुआ है तो ये हमारा जो स्टील है वो अच्छी क्वालिटी का माना जाएगा। लास्ट वन है हमारा रीबेंड टेस्ट। रीबेंड टेस्ट के लिए हम लोग क्या करते हैं, जैसे आप देख रहे हैं कि ये हमने एक सैंपल लिया है स्टील का, उसके बाद इस सैंपल को हम लोग बैंड कर देते हैं 135 डिग्री पर। जब हम लोगों ने इसको 135 डिग्री पे बैंड किया है, 135 डिग्री के बैंड करने के बाद इस सैंपल को हम लोग 100 डिग्री सेल्सियस पर हम लोग आधे घंटे के लिए इस सैंपल को बॉयल कर लेंगे। आधे घंटे के बाद इस सैंपल को हम लोग निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद इसको, इस सैंपल को हम लोग वापस से रीबेंड करेंगे। जैसा आप देख रहे हैं, इसको हम लोगों को रीबेंड कितने डिग्री पे करना है, 157.5 डिग्री पर।
इस सैंपल को हम लोग फिर वापस से 157.5 डिग्री पर हम लोगों को रीबेंड करना है। रीबेंड जब हम करेंगे इस सैंपल को तो उस रीबेंड करने के दौरान आपको किसी तरीके का रैप्चर और किसी तरीके का क्रैक्स डेवलप नहीं होना चाहिए। अगर इस तरीके का कोई इशू नहीं आता है, जो आपने स्टील, जो आपने बार पर रीबेंड टेस्ट परफॉर्म किया है, तो वो आपका बार जो है इस टेस्ट में पास कर गया है। तो ये भी जो आपका स्टील है वो अच्छी क्वालिटी का माना जाएगा। ये कुछ टेस्ट थे जो हम लोग construction साइट पर स्टील की क्वालिटी जानने के लिए ये सारे टेस्ट को हम लोग परफॉर्म कर सकते हैं। आई होप कि वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रहा। अगर आपको लगता है कि इस वीडियो से आपने कुछ नया सीखा तो आप अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर Subscribe करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।